हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। बच्चों, ये जो मैं करके दे रहा हूं ये शायद बहुत बड़ा एक वरदान हो सकता है। इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखोगा, क्योंकि ये वीडियो देखने से इतना कॉन्फिडेंट डेवलप हो सकता है। जिन्होंने ये चैप्टर किया होगा उनको लगेगा यार रिवीजन करना बहुत हल्की चीज है। हाँ जी बिल्कुल, आपके ब्रेन के साथ मेरा कनेक्शन हो सकता है, बट उसके लिए सेल्फ स्टडी होना बहुत जरूरी है, तो ही फायदा है। एसी सर्किट का SHORT REVISION कैसे करें, आज के वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यहां पे बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले कैसे करते सर, कुछ है क्या ट्रिक्स? हाँ जी, पहले तो बच्चों ये सभी को पता ही होगा शायद कि एवरेज करंट निकालना है तो सिंपल सी बात होती है 0.637 यहां पे आई नॉट लिखा जाता है। अगर ई का एवरेज निकालना है तो 0.637 ई नॉट लिखा जा सकता है। मतलब मुझे ये नहीं बताना है कि इसी कितना है बच्चों और कितना नहीं है, ये बताना है कि ट्रिक्स क्या होती है। मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को धीमे धीमे, टेंशन मत लेना। और आरएमएस वैल्यू निकालनी है, ये एवरेज है और आई आर एम एस निकालना है तो पीक वैल्यू रूट टू करो। वैसे E R M S is equal to E naught root two करो, ठीक है। हीट निकालना है तो I square R T, T is the period है, पीरियड का फार्मूला सबको पता ही होगा, I square R two pi upon T, ठीक है। मुझे ये नहीं पढ़ाना बच्चों, मुझे इसके बाद का जो चैप्टर है कम समय में कैसे रिवाइज करते हैं ये बताने की कोशिश की जा रही है इसके अंदर, ठीक है। मुझे बताओ यार, मैं यहां पे कुछ चीजें निकाल रहा हूं। सबसे पहले निकालूंगा, यहां पे मेरे पास एक रेजिस्टेंस है और एसी चैप्टर है तो मुझे एसी ही निकालना पड़ेगा। गॉट it बच्चों, ये रेजिस्टेंस है, कोई इंस्टेंट पे करंट का तो डायरेक्शन दिखाना गलत है, लेकिन कोई इंस्टेंट पे बता सकता हूं। इंडक्टर लगाया बच्चों, ये इंडक्टर लगाया और इंडक्टर के अक्रॉस में भी एसी सर्किट लगा दिया, तो यहां पे इंडक्टर है। इसका ईएमएफ जो होता है बच्चों ये E naught sine omega T है। यहां पे भी ईएमएफ वही है क्योंकि मैं लगा रहा हूं क्या एसी, और एसी का ईएमएफ जो होता है E naught sine omega T. थोड़े इक्वेशन भी याद होना चाहिए, बाद में मैंने लगा दिया बच्चों। कैपेसिटर, कैपेसिटर के दोनों प्लेट सेम होनी चाहिए और यहां पे एसी लगा दिया। बच्चों मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूं कि कैसे याद किया जा सकते हैं इसके इक्वेशंस। गॉट इट बच्चों? मुझे इसका मेन टारगेट क्या, तीनों के ऊपर एक सवाल 100% आने वाला है। इसमें मुझे करंट और ईएमएफ का, करंट एंड ईएमएफ का फेस डिफरेंस दिखाना है। ओके, तो यहां पे इक्वेशन जो करंट का था वो करंट का इक्वेशन था I naught sine omega T. दोनों सेम इक्वेशन दिख रहे बच्चों, ठीक है। इसका कैसे करोगे, ई देखो सॉरी करंट दिखाना है, यहां पे करंट दिखाना है तो करंट कैसे दिखाऊंगा मैं, ध्यान से देखना पड़ेगा आप लोगों को, थोड़ा सोच समझ कर करोगे तो मिल जाएगा। तो I is equal to I naught sine omega T. बच्चों मुझे बताओ कि यहां करंट जा रहा है, इंडक्टर एक रेजिस्टेंस होता है, और रेजिस्टेंस में अगर रेजिस्टेंस ज्यादा हो तो करंट कम हो सकता है। तो करंट को कम दिखाना है तो इसमें से कुछ माइनस करना पड़ेगा। देखो मैंने माइनस किया, sine omega t minus pi by two, ठीक है, याद रखने के लिए। ओके, करंट का इक्वेशन यहां देखो आई नॉट साइन, ठीक है बच्चों, साइन। अब कैपेसिटर है, कैपेसिटर का काम क्या पता है आपको? चार्ज को स्टोर करना, मतलब करंट स्टोर हो रहा है, करंट बढ़ रहा है बच्चों, ग्रो कर रहा है, तो इसीलिए यहां पे पाई बाय टू आएगा। देखो ध्यान देखना, इसमें कोई फर्क नहीं होता है साइन और सॉरी ईएमएफ करंट में। यहां करंट में से माइनस क्यों कर रहा? क्योंकि रेजिस्टेंस लगाया है, या कैपेसिटर लगाया इसलिए करंट को बढ़ा रहा हूं बच्चों। मतलब अगर यहां पे फेसर डायग्राम निकालू, पहले रेजिस्टेंस बताता हूं बच्चों, इसका रेजिस्टेंस सिंपल है, ई बाय है ना आई होगा। इसका जो रेजिस्टेंस होता है बच्चों, इंडक्टर का रेजिस्टेंस को एक्सएल कहते हैं, इसको कहते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस। और वो इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है बेटा ओमेगा एल। ओमेगा का फार्मूला भी पता होना चाहिए, जो पहले चैप्टर में से रोटेशनल डायनेमिक्स में टू पाई एन लिखा होगा, ये है, समझ में आ रहा है। यहां कैपेसिटिव रिएक्टेंस है, इसलिए यहां पे वन बाय ओमेगा सी। अब ये वन बाय ओमेगा सी को मैं टू पाई एफ सी लिख सकता हूं, समझ में आ रहा है कुछ? ओके, ये रेजिस्टेंस है बच्चों इसके। अब यहां पे फेसर डायग्राम दिखा रहा हूं। फेसर डायग्राम में बच्चों यहां पे ईएमएफ होता है, देखो ईएमएफ की वैल्यू बड़ी होती है, करंट छोटा क्यों? तो ध्यान देना बच्चों, करंट छोटा इसलिए क्योंकि डिवाइड बाय रेजिस्टेंस रहता है, है ना। तो यहां पे ये है ईएमएफ की वैल्यू बेटा, ये ओमेगा टी है, तो ये E naught sine omega T का इक्वेशन है, ठीक है। और करंट यहां तक ही दिखाना पड़ेगा, ये करंट है पीक वैल्यू ऑफ करंट, तो ये करंट जो दिखा रहा हूं I is equal to I naught sine omega T equation मिल रहा है, समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, यहां पे कौन लीड कर रहा है? ईएमएफ लीड कर रहा है, करंट लैग कर रहा है। लैग क्यों कर रहा है? रेजिस्टेंस इसलिए। तो बच्चों ध्यान रखना, हम लोगों को हमेशा हमेशा करंट ईएमएफ यही दिखाना है, ईएमएफ हमेशा यही दिखाना है। कहां दिखाना है? यहां। और ईएमएफ बड़ा ही होना चाहिए, ठीक है। और करंट थोड़ा सा छोटा निकालते हैं और यहां दिखाते बेटा, समझ में आ रहा है? ये 90 का एंगल होना चाहिए दोनों का मिला के। और इसमें आप लोग I is equal to I naught यहां पे साइन है ना omega t minus pi by two लिख सकता हूं। फेसर डायग्राम लैग करना मतलब पीछे देखो, एंटी क्लॉकवाइज जाओ तो प्लस, क्लॉकवाइज जाए तो माइनस, माइनस जब रहता तब देखो इसके पीछे मतलब क्लॉकवाइज। यहां पे भी सेम टू सेम, अगर आप लोगों को ये देखो ईएमएफ यहां दिखा रहा हूं मैं, ठीक है। अब ईएमएफ यहां है, 90 से आगे जाना, आगे मतलब एंटी क्लॉकवाइज। देखो ये अगर आपको थोड़ा सा पड़ा होगा, देखो इसकी लाइन थोड़ी छोटी निकाली हमने, निकाली ना, तो ये करंट का इक्वेशन है I is equal to I naught sine omega t plus pi by two. समझ में आ रहा है बच्चों, कोई टेंशन है? ये समझ में आ रहा है? देखो तीनों इक्वेशन को कैसे किया जा सकता है। इसका ग्राफ, अगर ग्राफ, ये फेसर डायग्राम थी, ग्राफ में दोनों का ग्राफ सेम है। ये ईएमएफ का ग्राफ थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, ध्यान रखना इसमें, ठीक है। ईएमएफ का ग्राफ थोड़ा सा, हर समय पे ईएमएफ का ग्राफ सेम है बच्चों, तीनों में भी सेम है, ठीक है। यहां पे भी ईएमएफ का ग्राफ सेम है क्योंकि साइन ओमेगा टी, साइन का ऐसा ग्राफ होता है। हो गया। यहां पे E naught zero, E naught minus है, यहां पे भी E naught plus zero minus E naught है बेटा, यहां पे भी ई नॉट प्लस है, जीरो माइनस ई नॉट है। गॉट इट बच्चों, समझ में आ रहा है? तीनों क्वेश्चंस को मैंने कैसे आपको हल्के तरीके से करके देने का कोशिश कर रहा हूं, बाकी कुछ नहीं है, मेरा मेन टारगेट वही है। यहां पे भी साइन है, ईएमएफ है बच्चों, ये पहला E naught sine omega T इसका, E naught sine omega T का इक्वेशन। यहां पे ये भी साइन है, लेकिन थोड़ा सा छोटा निकालो ताकि गड़बड़ ना हो जाए। देखो थोड़ा सा छोटा निकालते हुए, ठीक है। ये जो बेटा ये है आई नॉट का इक्वेशंस के लिए, ये माइनस आई नॉट, समझे। यहां पे <clears throat> माइनस है बेटा, तो इसका माइनस कॉस थीटा, इसका इक्वेशन मिल सकता है तेरे को I naught cos omega t, लेकिन बट माइनस, और माइनस जो होता है बेटा वो यहां से स्टार्ट होता है, यहां पे मिटना चाहिए बस, ठीक है, यहां ये ऐसा, ठीक है, पीक को पीक वैल्यू, ओके। ये छोटा होना चाहिए ग्राफ करंट का, और ये माइनस आई नॉट। यहां प्लस कॉस ओमेगा टी मिल सकता है, plus cos omega t I naught, तो प्लस होगा यहां पे बच्चों, यहां पे बराबर मिलना चाहिए पीक वैल्यू पे पीक वैल्यू, तो ये होगा ऐसे, ठीक है। ये ग्राफ इतना ही इस क्वेश्चंस में है, ज्यादा समय नहीं लगेगा, कम समय में कर सकते, कंपैरेटिव करना चालू करो। अब यहां पे अगर फ्रीक्वेंसी बढ़े तो ये भी बढ़ता है, ये बढ़ गया तो करंट कम फ्लो होना, मतलब बच्चों ये क्या करेगा, आप लोगों को फ्रीक्वेंसी इंक्रीजेस बढ़ गई, मतलब एसी की फ्रीक्वेंसी बढ़ते, हाई फ्रीक्वेंसी पे एसी को ब्लॉक और डीसी को अलाउ करता है। यहां पे फ्रीक्वेंसी कम होगी, ओमेगा मतलब फ्रीक्वेंसी बेटा, फ्रीक्वेंसी कम तो ये ज्यादा, लो फ्रीक्वेंसी को, लो फ्रीक्वेंसी है ना होगी, कम फ्रीक्वेंसी होगी तो एक्सी इज ग्रेटर है, ठीक है, मतलब डीसी को अलाउ, एसी को ब्लॉक करेगा, नहीं सर, ये क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ गई, ऐसा बोलूंगा मैं, फ्रीक्वेंसी बढ़ गई तो ये कम, मतलब एसी को अलाउ डीसी को ब्लॉक करेगा, है ना। देख लेना, थोड़ा सा कंफ्यूजन मत करो, ठीक है, कंफ्यूजन मत करो इसमें, ताकि सभी बच्चों को यहां पे कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। डीसी सर्किट जैसे कि पहले अगर आपके पास इंडक्टर हो तो यह क्या करता है, passes the DC block the AC, ये passes the AC block the यहां पे करता है, है ना, ब्लॉक द एसी, ये डीसी को पास करता है एंड एसी को ब्लॉक करता है। ध्यान रखना बच्चों, ये है ना, डीसी को क्या करता है बच्चों, ये पासेस और ब्लॉक द एसी करता है। और यहां पे हमारे पास ये जो दिया गया है इसमें कैपेसिटर ब्लॉक डीसी को करता है, ये डीसी को ब्लॉक करता है, डीसी को ब्लॉक करेगा और एसी को अलाउ करेगा। समझे बच्चों, ये शॉर्टकट तरीका है बच्चों। इसी का, इसी का आगे देखो, इसका जो पावर होता है, इसका जो पावर होता है एवरेज पावर, वो होता है E R M S multiply I R M S, ठीक है। यही क्वेश्चन है, देखो वहां पे जाके देखो इन दोनों का इक्वेशन, पावर का फार्मूला होता है बेटा V इंटू आई, तो ये V की और I की वैल्यू डालो, इंटीग्रेशन एवरेज पावर निकालने का फार्मूला बता देता हूं मैं यहां पे, एवरेज पावर नहीं तो आगे अगले पेज पे लेता हूं फटाक से। देखो बच्चों हमारे पास ये है, हमारे पास ये, ठीक है, रेजिस्टेंस, तो यह एवरेज पावर निकालना है तो E इंटू आई है, लेकिन एवरेज पावर निकालने का जो फार्मूला होता है, पावर का फार्मूला ये है एवरेज जीरो टू टी, क्योंकि एक कंप्लीट साइकिल के लिए थे, P into D T divided by यहां पे डी टी और जीरो टू टी डाल के इसका एवरेज पावर में E का इक्वेशन होता बेटा E naught sine omega T और I में होता बेटा I naught sine omega T. ये डालने के बाद बच्चों एवरेज पावर का फार्मूला मिलता है E R M S multiply I R M S. इसको इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन करके ये फार्मूला जरूर मिलेगा। Got it. नेक्स्ट बच्चों आपके पास इंडक्टर था, इसके अक्रॉस में सेम क्वेश्चन बदला क्या, अभी पावर निकाल रहा हूं, अभी क्या कर रहा हूं बच्चों, पावर। बच्चों इसका जो पावर है ऐसे यही प्रोसेस से करोगे तो जीरो मिलेगा। इसी का अगर कैपेसिटर का भी निकालोगे तो भी इसका पावर, आपको प्रोसेस सेम करनी है, प्रोसेस सेम करनी है, जीरो ही मिलेगा इंटीग्रेशन इसका। गॉट इट बच्चों। लेकिन यही तीनों को इकट्ठा करो, एल सी आर तीनों को इकट्ठा कर दिया, ठीक है, ये आर है, ये सी है और ये एल है। बच्चों इन तीनों को एक जगह पे करने से, ठीक है, इसका जो एवरेज पावर है वो पावर मिलता है E R M S I R M S cos phi. यही तो हमारा पावर फैक्टर होता है। कौन बेटा, पावर फैक्टर किसको कहते हैं? पावर फैक्टर किसको कहते हैं, तो वो होता है बेटा cos phi, cos phi true power divide by apparent power लिखते हैं उस पावर लिखो, ठीक है, और वो करते हैं मतलब आर इसका फार्मूला मिलता है आर डिवाइडेड बाय ये R square plus XL minus XC का स्क्वायर। बच्चों इसी का एलसीआर सर्किट का इंपीडेंस निकालोगे तो इंपीडेंस का फार्मूला ये है, मैं जानबूझकर वहां पे बोला नहीं आपको, यहां बोल रहा है एक्सएल माइनस एक्ससी का स्क्वायर इंपीडेंस है। और इसका अगर आपको tan फाई निकालना है, tan फाई, तो इसी के ऊपर से हम लोग डिसाइड कर सकते हैं ये इंडक्टिव रिएक्टेंस है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस है या प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, कौन डोमिनेट कर रहा है। ये फॉर्मूला आपको proof XL minus XC divide by R. अब एक बार एक्सएल ज्यादा रख के देखो, देखो पॉजिटिव आंसर मिलेगा, है ना, प्योर रेजिस्टिव जो भी मिलेगा। देखो XL is less than XC होगा बच्चों, और एक बार XL is equal to XC देख के देखो आपको ये सब क्वेश्चन। ये बच्चों एलसीआर सर्किट का इंपीडेंस tan फाइव, फाइव भी निकाल सकते हो, फेस कितना है क्या है, ये सब क्वेश्चन। मैं क्या बोल रहा हूं, कंपैरिजन करना आना चाहिए। आपके मालूमात के लिए maximum to max to me ये चैप्टर कवर कर रहा हूं, बाकी कुछ नहीं है। आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि कितना इजी चैप्टर कैसे रिवीजन किया जा सकता है बच्चों। इसके बाद में एलसीआर सर्किट होता है, एलसी ऑक्सिलेशन है क्या आपकी बुक में, देख लो एलसी ऑक्सिलेशन। इसमें हम लोगों को एक इंडक्टर निकालना है बच्चों और एक कैपेसिटर निकालो। एक क्या करो, कैपेसिटर निकालो। यहां पे स्विच लगा लो, नहीं तो ये स्विच को क्लोज किया, यहां पे ऐसे कैपेसिटर के पास होते हैं चार्जेस, ठीक है। बाद में ये कैपेसिटर के पास जो एनर्जी होती है मैक्स टू मैक्स, वो Q naught square by C होती है। अगर स्विच क्लोज किया तो करंट फ्लो होगा, और करंट फ्लो होने से क्या होगा बच्चों, आपके जो भी चार्ज है वो चार्ज कम हो जाएंगे। और यहां पे current flow I not equal to zero, यहां आई जीरो था, करंट फ्लो नहीं हो रहा था, ठीक है, अभी करंट फ्लो होना चालू हो गया। वैसे यही एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड में आती है इंडक्टर में। बच्चों अभी इसके पास एनर्जी है one by two Q square by two. ये क्यू नॉट मतलब क्या, peak value of charge store in capacitor. अभी इसके पास कुछ एनर्जी आएगी, वो होगी एल आई स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? ऐसे करते करते कैपेसिटी, कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा और ये सभी एनर्जी जो है बच्चों वो आएगी कैपेसिटर किसके पास, किसके पास बेटा, किसके पास आएगी, किसके पास आएगी, पूरे के पूरे इस इंडक्टर के पास। अब ये जो एनर्जी होती है one by two L I naught square, I naught लिखना मतलब पीक वैल्यू ऑफ करंट आ गया बच्चों। तो कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा, किसके पास आ गई बेटा, ये इंडक्टर के पास एनर्जी आ गई, ये पूरी की पूरी इंडक्टर के पास एनर्जी आ गई। तो आपको समझ में आया होगा। दोबारा रिवर्स चार्जिंग हो जाती है, मतलब ये चार्ज अभी इधर आएगा, समझ में आ रहा है आपको? देखो रिवर्स हो जा रहा है अभी, ओके। अभी देखो इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी, मैग्नेटिक फील्ड सॉरी, और कैपेसिटर के पास आ गई। ऐसे करते करते अभी ये पूरे के पूरे ये जो कैपेसिटर है रिवर्स में, रिवर्स समझते हो, रिवर्स में चार्ज होगा, रिवर्स मतलब उल्टा। यस बच्चों समझ में आ रहा है। और यहां पे ये सॉरी ये कैपेसिटर के पास की जो एनर्जी है वो फुल्ली हो गई और इंडक्टर के पास कुछ भी एनर्जी नहीं है। समझ में आ रहा है बच्चों क्या हो रहा है क्या नहीं है, ये बताना है आपको एलसी सर्किट में। गॉट इट बच्चों? यहां पे मैं थोड़ा सा इसको कट करके हुए आगे बढ़ना चाहता हूं कुछ, और लास्ट में आप लोगों को अभी यही क्वेश्चंस एलसीआर सर्किट क्या होता है बता देता हूं, ठीक है। एलसीआर सर्किट, एलसीआर सर्किट में क्या करेंगे बच्चों, रेजोनेंस। रेजोनेंस मतलब क्या होता है? रेजोनेंस मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी और अप्लाइड फ्रीक्वेंसी सेम होना, उसको रेजोनेंस। इसमें एलसीआर सर्किट है। एलसीआर सर्किट में हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट कंडीशन बच्चों, क्या कंडीशन है कि सर हम लोगों को XL is equal to XC रखना पड़ता है। इसका फार्मूला अभी अभी बोला ओमेगा एल, और इसका है ओमेगा सी बेटा, one by omega C, right. ये एलसीआर सर्किट के लिए एल सी और ये आर है। क्या आप समझ पा रहे हो बच्चों? ठीक है, ये एल सी आर है, ठीक है ना। तो ओमेगा का क्या होगा, स्क्वायर इधर आए तो ये रहा इधर एल सी। इस ओमेगा के ऊपर न्यूमेरिकल आ सकता है, ध्यान रखना, दुआ में याद रखना, नहीं तो बच्चे याद नहीं रखते, वो बहुत गलत बात होती है। Root of L C square या तो रूट वे, और इसका फार्मूला टू पाई एफ आर है बेटा, तो one by root of L C है, तो एफ आर इसको रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी बोलो, वो मिली है two pi root of L C. Books में टू पाई कुछ तो गलत है, यहाँ पे देख लेना, ठीक है। कंडीशन होती है, पहले बोलो XL is equal to XC condition में रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी ये है। इसमें खासियत क्या बच्चों, करंट यहां पे, यहां पे करंट क्या होगा, मैक्सिमम। क्यों? सीरीज में करंट कम नहीं होता है, तो करंट मैक्सिमम है बच्चों। करंट कैसा है इसमें, मैक्स है, और जेड जो इंपीडेंस, वो इंपीडेंस कहते हैं इसको, ये मिनिमम है, ये बात ध्यान रखना। और इसको एक्सपेक्टर सर्किट कहते हैं, बाकी फ्रीक्वेंसी को रिजेक्ट करता है। जैसे रेडियो मिर्ची 98.3 एफएम वही लेगा, आपको गाना सुनाएगा। वैसे पैरेलल रेजोनेंस में बच्चों एक इंडक्टर होता है पैरेलल में, तो करंट स्प्लिट हो रहा है, इसका मतलब सर करंट क्या हो रहा है बेटा, स्प्लिट हो रहा है। देखो ना, कुछ इधर जाओ कुछ इधर जाओ, बाकी मेरे पीछे आओ। तो इसमें क्या होता है, करंट के बारे में होता है, यहां पे करंट आ गया आई नाम का, कुछ आया इसमें से कुछ आईसी, तो I L plus IC होता है। समझ में आ रहा है बच्चों? और इसी के कैलकुलेशंस के बेस पे रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, यहां पे भी कंडीशन होती है बाद में XL is equal to XC, और यहां रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का फार्मूला सेम है two pi root of L C. लेकिन बेटा करंट स्प्लिट हो रहा है इसलिए मिनिमम होगा। यहां जो ग्राफ होता है ना, करंट मैक्स है, तो देखो जहां मैक्स करंट हो जाए वहां रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी कहते हैं। ये फ्रीक्वेंसी और ये आई नॉट दिखाने का काम करता है, ठीक है। यहां पे करंट मिनिमम होता है बेटा, करंट क्या होता है, मिनिमम, और जेड क्या होगा फिर मैक्स। इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसी के हिसाब से बताना पड़ेगा। देखो यहाँ पे उल्टा ग्राफ, क्योंकि जहां करंट मिनिमम वहां रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है। इसको रिजेक्टर सर्किट भी कहा जाता है। उसके बाद में बच्चों हम लोगों को देखना था कि शार्पनेस क्या होता है। शार्पनेस या क्यू फैक्टर, वो ग्राफ थोड़ा सा देखना पड़ेगा आप लोगों को, वो ग्राफ देखे बिना कुछ नहीं होगा आपका, ठीक है ना। ग्राफ इंपॉर्टेंट है। तो वहां का ग्राफ में हम लोगों को जहां शार्पनेस दिखाई देता है, देखो कुछ डायग्राम ऐसी होगी, कुछ थोड़ा सा ऐसी होगी, कुछ ऐसी होगी, लेकिन ये एक पॉइंट ऐसा होगा जहां शार्पनेस दिखता है। यहां पे दो फ्रीक्वेंसी, एक लोअर फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन, ये ओमेगा टू। जैसे कि मोदी जी बात करते हैं, हमारे देश के पंतप्रधान है भाई, मन की बात, मन की बात, उसकी जो बैंडविड्थ होती है, इसकी लोअर फ्रीक्वेंसी बच्चों, लोअर फ्रीक्वेंसी एफ वन है अट्ठाईस सौ होती है, मुझे पता है इसलिए बता रहा हूं, और हायर फ्रीक्वेंसी होती है three hundred, three thousand two hundred hertz. तो बैंडविड्थ निकालना है तो आपको निकालना पड़ता है बच्चों, ये सब्ट्रैक्शन करना पड़ता है, कितना आ रहा है सर, तो ये आ रहा है चार सौ हर्ट्ज, तो ये आपकी बैंडविड्थ है। क्यू फैक्टर क्या होता है, तो resonance frequency divide by bandwidth क्या होते हैं, resonance frequency divided by bandwidth, bandwidth, okay. तो इसको फार्मूले के omega R divide by two del omega भी लिख सकता हूं। बाद में बच्चों चोक कॉइल, कौन सा coil, choke coil. Choke coil क्या होता है यार, हमने किसी सर्किट के अक्रॉस में रेजिस्टेंस लगाया तो हमने देखा कि हमारा जो भी करंट है कुछ इसमें वेस्टेज हो रहा है, है ना, हीट के फॉर्म में कुछ जा रहा है, तो उसको बचाने के लिए वो हीट जो हो रही है, मेरी एनर्जी वेस्टेज जा रही है, लॉस हो रही है, उसको कम करने के लिए चोक कॉइल इस्तेमाल करते हैं। चोक कॉइल मतलब एक इंडक्टर लगाते हैं ताकि हमारे हीट से बच पाए, ठीक है, इसी को चोक कॉइल कहते हैं। जैसे कि एवरेज पावर आपने पढ़ा होगा, जैसे कि तो E R M S multiply I R M S cos phi, तो कॉस फाई होता है बेटा यहाँ पे क्या पावर फैक्टर, कितना लॉस होगा, तो ये रेजिस्टेंस, ये डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर है ना, ये ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर, ये इक्वेशंस मिलता है। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि ये कम समय में भी आपको चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करोगे तो शायद मैं कुछ चैप्टर का ऐसे शॉर्टकट में बताने की कोशिश करूंगा ताकि सभी बच्चों का अच्छी तरह से प्रिपरेशन और रिवीजन हो जाए। तो जल्दी से जल्दी शेयर करो, लाइक करो, न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बाय, जय हिंद, जय भारत।